तो वल्कम बैक टू गैजट स्टोर और आज की स्यूडियो में आपको बताऊंगा कि अब क्यूं अभी तक मोटो जीफाइ, जीफाइ प्लस और जीफाइ एस प्लस को और यो अपडेट नहीं मिला मोटो जीफाइ ने कनफर्म तो कर दिया था कि इन सभी डिवाइसों में आपको और यो अपडेट ज़रूर मिलेगा लेकिन अभी तक मिला नहीं है, तो चलिए जानते हैं क्यों नहीं मिला तो मोटो लोला हाली में अपला फोन मोटो जीफिक्स प्लस लाँच करने वाला है तो शायद उनी में आपको इन बिल्ड और यो मिलेगा, याने कि आट अप द बॉक्स और यो अपडेट मिलेगा उसमें वो मोबाइल लाँच होने के बाद 10-15 दिन बाद आपको इन सभी डिवाइसों में और यो अपडेट मिलेगा और यो अपडेट आते ही मोटो लोला का ऑफिशल खबर आ जाएगी तो सबसे पहले इही चैनल पर जुड़े रही है, आपको इही चैनल पर और यो अपडेट की खबर मिलेगी तो दोस्तों यही कुछ कारण हो सकते है कि अभी तक मोटो G5, G5 Plus और G5 S Plus में और यो अपडेट नहीं मिला तो सबस्तों थैंक यू वाचिक दिस वीडियो बने रही है गैजट टूर के साथ यह एक बहुत ही शॉर्ट वीडियो था तो थैंक यू और प्लीज सब्सक्राइब तो इस चैनल बाई